सब श्रीकाल दोस्तों वेरी गुड इवनिंग टू आल अफ यू वेलकम टू सक्सेस्ट्री सफल्दा दे रुखोते तोड़ा सारे अदा बहुत-बहुत स्वागत है मेरे नामे रोहित मिड़ा दोस्तों जिवे की तौनू पता हैगा कि पंजाब दे वेच इलेक्शन दे रि यानि कि पहला मुद्द पंजाब सरकार लेके आ रही है उसे रुजान देख दे हुए पकमिंग एक्जाम ने जड़े की एक्जाम होने हले बाकी ने तो हुन उना एक्जाम दा सिंसला बहुत जल्दी स्टार्ट होएगा तो उसे एक्जाम दे चाल दे हुए अपना कांट् कोशन सेरीज एना इस सीरीज दे वेच रोज 25 कोशन दे एक क्लास कंडक्ट किती जाओगे टोटल चाली लेक्चर तो अनू प्रवाइड किते जानगे शाम नू आठ वजे क्लास होया करोगी 1000 मोस्ट एक्जाम देख कवर कराई जानगे जडेकी PPSC लेवल ते काफी इस सीरीज नू स्टार्ट कर दे हुए पहला लेक्चर आज इस दा इसकास करांगे एड इस लेक्चर देविच आज अपा प्वालिटी दे पच्छी कोशन दिसकास करने वाले याद मोस्ट 25 कोशन मोस्ट 25 इंपोर्टेट कोशन एक्स्टेड कोशन रिगारिं PPSC लेड़े की पेपर पाइट आफ यू तो खाफी इंपोर्टन होने इन अधा एक्स्टारेशन डेटेल देविच इनननों डिसकस करांगे सीरीज नू स्टार्ट करन तो पहला क्लास नू स्टार्ट करन तो पहला मैं तो नू दासदा कि हाले तक अगर तुसी साड़े यूट्यूब च इसक्रिप्शन देविच दित्ता गया है ओथे जाके साधे टेलीग्रम चनल नू जू जॉइन कर सक देओ चलो चल देया आज दी साड़ी क्लास देवाल PPSC 1000 मोस्ट एक्सप्टेड कोशन सीरीज दा लेक्चर वन डाड़ी डिसकस करूंगा ता फर्स कोशन देवाल चाल द देवाल बदना ताइम भी हुंदा साड़े को लिमिटेड बट कोशन नू भी प्रॉपर वित्रिक करनाल समझांगे ता सही आंसर कर पावागे क्योंकि पेपर्स यह गर मैं गल करां PPSC ग्रूप A थे ग्रूप B दी रिकृट्मेंट करता पोस्टा बहुत काट हुंग यान anti-defection law और anti-defection law नू लेके यह थे 2 statements नितिया गई यह थे आपपा देखने है कि केडी statement जडी है गिया हो correct है ठीक है ता पहली statement की है 91st amendment act of 2003 removed and exception provisions in anti-defection law that is the disqualification on ground of defection note to apply in case of split second statement की केंदी है any question regarding such disqualification arising out of defection is to be decided by supreme court ता दो statement ने साधे को लो देखो पंजाब पंजाब दी गाल कर देया हुने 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 direction होए ठीक है 117 सिइटा ने विचे 92 सिटा आम आदमी पार्टी जिती होन अगर मजॉर्टी नहीं पार्टी को निंढ आँ अगर किसे पार्टी को में जोर्टी नहीं एंदी ता की हुने की MLA अपनी पार्टी सब्सक्राइब दूजी पार्टी जान देने ठीक है MLA हो गे है या MPs होगे जदो लोग सबादे चुनाव हों देने MPs दिगाल करांगे कि MP अपनी पार्टी आइचाड़ के दुझी पार्टी आइचाड़ कर लें देने कई-कई-कई पार्टी आई पूरिया कर्वर्ट हो जान दिया जोइन कर लें दिया तो उस लेवल ते गल अंधिया ठीक है ओनना ने की किता उन्होंने एक देन दे वेचे एक रिकार्टबनाया की किता одна एक देन दे पाटी बदल लेंदा है गा ता इस टीजनों लेके कोई कानून नहीं सी गाता उन्नी सो पचासी देवेच इस लेके कानून बनाया जानदा है एंटी डिफेक्शन लौ इंडिया देवेच चांदा उस तो बाद 2003 देवेच 91 अमेंडमेंट एक्ट फिर तो रिपर्जेंट हुन this qualification on ground of defection not to apply in split case, yes this is true not to apply in case of split, in 91st amendment देणाल change किता गया सीगा, 91st amendment देणाल change किता गया सीगा, उस तो बाद, any question regarding such disqualification arising out of defection is to be decided by Supreme Court, की अगर किसे MLA देउते case हो रहे है, टीक है, ता ओस दूनों disqualify करना है, ओस दा judgment, basically decision को लेगा, ता है decision लेंदा हुन लेगा, ता है decision ले MLA हैगा, MLA हैगा, ता हुस्टेट देडी विदान से बहगी, और देडा speaker हैगा, that is the presiding officer, ओ decision लोगा, ओ decision लोगा, लोग सबार केस्ट, लोग सबार speaker लोगा, राजे सबार केस्ट, chairman लेंड गे, that is the vice president of India, ता हो की कहनदे है, defection जडी हैगी है, उन्नों Supreme Court decide करदा है, नहीं, यह point गलत हो जानदा, Supreme Court नी, presiding officer decide करदा, presiding officer decide करदा, ता सादा है, right answer data निकल के आनदा, that is only one, क्योंकि first statement सादा correct सीगा, first statement सादा, बिल्कुल correct सीगा, यह सादे को निकल के आनदा, that is anti-defection law, ता जिवे कि मैं पहले हैं, 52nd amendment 1985 देवेच हुई, ते MPs ने या, MLS ने इना नु 10th schedule है, add किता गया सीगा, ता 10th schedule ही कहनता सीगा, anti-defection law, anti-defection law, clear, ता Supreme Court भी है की कहनता है का, Supreme Court में आप है, classify केता है, कि अगर, अगर किसे house दे विच, disqualified कोई cases आनदेने, either defection कोई cases आनदेने, कोई caution raise हुनदा है, deciding का caution under the 10th schedule है कोई caution raise हुनदा है, then presiding officer act as a tribunal, presiding officer जड़ा head हुएगा, ओ एथे, tribunal दे तोर ते, work करे गा, clear, the presiding officer of a house is empowered to make rules to give effect to the provisions of the 10th schedule, clear, ता basically 85th amendment देवे, एक खोर चेन सीगा, 85th amendment लेके आई सीगी, sorry 85th के रहा, that is 1985, 52nd amendment जड़ी सीगी, ओ लेके आई सीगी, कि अगर कोई नो कोई पुरी political party ही मर्ज हुन दिये, अगर एक पुरी पुरी पुरी पार्टी जड़ी एक हाँ मर्ज होई रणा, ठेक है, तो ओस case दे विच क्यों थाए, MPIA MLA, उस party जड़ जड़े हागेने, ठीक है, अगर नेशनल पार्टी है तो MP, जड़े होंगे, अगर उस state party है तो MLA जड़े होंगे, पुरी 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 पार्टी दे जो एक तिहाई MPI MLA अगर साइन कार देने कि असी इस पार्टी नो जाके ज्वाइन कर रहे है पूरा दा पूरा ओस केस ते एथे डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होएगी अदर्वाइस कोई बंदा पॉलेटिकल पार्टी चाड के दूसरी पॉलेटिकल पार्टी नो ज्वाइ नान्दा है कि एक तिहाई यह संख्या रखी एक तिहाई रूल रखे गया सिगा एक तिहाई नो लेकिए उन्हों दो तिहाई कर देता रहन्दा है कि अगर किसे MPI MLA नो डिस्क्वालिफाई करना ठीक है ता दो तिहाई तो कट मेंबर होने चाहिए ने जड़ेगी पार्ट मैं जड़ावगा त्यास मैंबर और में अमेंबठी करना Apollo में ट शांटे इंगर अपनी अश्याइड मार्ण आपर्वें पार्टी रसंक्ट सेगें कि न दूसरी पार्ती तें ज्रूर आधम्स आणें डिशookie IS Key जो साथ ने अगर agree कर लिया, कि साथ ने agree किता कि अपपा बीदे वेच मर्ज होना चाने है, ठीक है, बीदे वेच मर्ज होना चाने है, ता यह party मर्ज हो जाएगी without any defection, defection नहीं चलेगा, बाकि देटेटेटे टी MLA MP बचे जिना ने agree नहीं किता, होन यह चांड ता किसे अगर अनदर political party ने join कर देने, ता इना ते defection law applicable ने होगा, क्योंकि ए political party the decision सीगा मर्ज होना, ता इना ते defection law applicable नहीं होगा, basically parties ही defection law ली जांदियाने, उन जवे तुसी सुन दे होगी, बहुत सारी states ते वेच केस होनदा है, कि MLA खरीदे वेचे जांदेने, ठीक है, जो दो election बहुत सारी states ते वेचे दार इशू होनदेने, ता मानलो एक state सीगी, मानलो एथे 117 सिटा सीगे पंजाब दिया, अगर BJP नू मानलो एथे, चुरंजा सिटा मिल जांदिया, सरकार बनाना स्ते चाहिए, उन आठ, ता 5 सिटा मास ते अगर BJP Congress या आपने MLA खरीद लेंदी, ता आप वाले की करदे, इनना 5 MLA लेके, हाउस देवेच, डिफेक्शन लाव परड्यूस कर देंदे, के गलत हो रहा है, के डिफेक्शन है, MLA जित्ती साधी पार्टी तोने, पर जोईन होन दुजी पार्टी कर रहे है, इनना ता डिफेक्शन दा केस हो रहांदा, इनना कितना जा सकता सीगा, ता anti-defection law एथे 1950 देवेच आया सीगा, 52nd amendment दे आल, उस तो बाद 91st amendment दे आल, 2003 देवेच एननू amend कितना गया सीगा, clear हो गया हुगा, I think, अगे चलो देए, next question ते, सड़ा next question, सड़ा next question आया हैगा, fundamental rights नो लेके, ता आपका दसना हैगा, the correct statements about the fundamental rights, fundamental rights नो लेके, केडी-केडी statements correct ने, देखो तुसी जिनने भी question है थे देख रहे हो, English देवेच देख रहे हो, क्योंकि PPSC देड़ा pattern हैगा, PPSC दे paper जेडे, cooperative inspector दिगाल करा, NAP तसिलदार ठीक है, बट मैं पूरा translate तो अनू वधिया तरीके नाल करन दी कोशिष का रहे है कि तो अनू समझ हर एक नू आजे चाहे उनू English वधिया नहीं व्यांदिया, मैं कोशिष द्दा दिखा रहे है, ता fundamental rights नो लेके, ते statements दितिया गई या ने, ता 5 statements ने, आपका देख देख है केडी, incorrect है, they are enforceable in the court of law, fundamental rights ने, जडे ने, they are enforceable in the court of law, yes, it is correct, it is correct, these rights are absolute, no, these are not absolute, these can be changed, टेक है, these are not absolute, they can be suspended during national emergency except some, yes, जदो की basically emergency लग दिया, national emergency लग दिया है, article 352 हो गया, ओस case ते विच, fundamental rights suspend हो जांदेने, बट सारे fundamental rights suspend नहीं होंदे, yes, it is true, next is, they are available only to the Indian citizen, no, some fundamental rights are also available to NRIs person also, कोच fundamental rights NRIs नो भी मिल देने, टीक है, उस तो बाद, they are contained in a part 4 of the constitution, no, this is again wrong, ता मैं कहा सक्दा है कि मेरे को 2 statements करेक्टा है याने, एक ता पहल दूसरी आई है, तीसरी, ता first and three मेरा answer एते हो जाएगा, first and three मेरा answer एते मेरे कोल निकल के आजाएगा, clear, fundamental rights, ता अगर मैं ते गाल करा, fundamental rights थी, ता इंडिया दे विच जडे fundamental rights ने, ओ, article 12 तो लेके, पैंती दे विच, define किते गे, article 12 तो लेके, article 15 दे विच, and fundamental rights नी डिक है, and fundamental rights नूं, magna carta of the Indian constitution भी क्या जाएगा, and fundamental rights ने, एते जस्टीस दे बलने, they are justiciable in nature, clear, मतलब कहा है जाएगा, कि अगर किसे बंदे थे, fundamental rights थी, violation हो जुन धी, अगर किसे थे fundamental rights थी, विच जुन धा ता ओ, ओ, court दे वेच, जा सकदा है, case वाइल कर सकदा है, कि मेरे fundamental rights it's the violation एथे हो रहा है, यह एथे problem अगर किसे बंदे नूँ आ दिया था, तब fundamental rights थी हो अगर मैं गल करा था, अपने कोल 6 fundamental right ने presently, ठीक है, fundamental rights अपने कोल किने ने, 6 हैंगे ने, किडे किडे ने, right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational rights and right to constitutional remedies, clear, उस तो मार एक right to property भी सीगा, article 31 दे वेच यह नू थे basically fundamental rights थो remove कर देता गया सीगा, 44th constitutional amendment dedicate in 1970 दे वेच आई सीगी, yes the law यह नू delete कर देता गया सीगा, delete कर देता गया सीगा, clear, यह नू delete कर देता गया सीगा, तक केडे केडे सादे को लो थे fundamental rights ने, articles में पूरे cover करा रहें, देख सकतो, पहला fundamental right to equality, right to equality, article 14 दू लेके, article 18 दा cover होंदा, 14 केंदा, equality before law, की कानुन दे वर लही सारे बराबर है, तो सारे लही कानुन बराबर है, equality before law and equal protection of law, clear, article 15 केंदा, prohibition of discrimination, article 15 की जाधपाद नू लेके, ठीक है, अमीरी गरीबी नू लेके, caste नू लेके, किसे भी बंदे देनाल, शोशन नी होना चाहिदा, पेदपाव नी होना चाहिदा, discrimination नी होने चाहिदी, article 15 दा movie भी बनी होई है, article 16, equal opportunity in public employment, सरकारी नोक्रियां देवेच, हर जाधे बंदे नू ब्राबर दा मोका मिलना चाहिदा, हर नू, उस्तो बाद स्तारा नंबर आर्टीकल केंदा, abolition of untouchability, छुआ चूत नू खतम करना, ठीक है, उस्तो बाद अगला आंदा, right to freedom, right to freedom, ठीक है, right to freedom देवेच, एथे 6 जीजा एंजी ने, article 19 देवेच, ठीक है, freedom देवेच किया रेगा, right to freedom of speech and expression, right to assemble peacefully and without arms, right to form association or unions or cooperative societies, right to move freely throughout the territory of India, right to reside and settle in any part of the territory of India, right to practice any profession or to carry any occupation, trade or business, एना देवेच अगर किसे भी student नू कोई भी doubt है, नहीं समझ आ रहा है, तो comment section देवेच पोचलियो, उस्तो बाद, article 20 केंदा, protection in respect of conviction of four offenses, ठीक है, basically, अगर कोई बंदा आपना गुणा कबूल कर लेंदा, तो ओदे भी rights नूने थे protect करना, उन्हों protection देनी, article 21 केंदा, protection of life and personal liberty, ठीक है, article 21a, right to education, ये add किता कैसी का amendment देना, right to education, कि हर किसे नू पडंदा अधिकार हैगा, article 22, protection against arrest and detention, कि किसे बंदे नू अगर illegally arrest or detain किता जा रहा है, तो ओस नू वी अथे होदे, right ने एदा नहीं किता जा सकता, ठीक है, next, right against exploitation, article 23, prohibition of human trafficking and forced labor, किसे तो जबर दसती labor नहीं कराना, insana नू, बच्चे नू, women's नू, एक देश तो दूसरे देश्ट बेचना, ये illegal है, ठीक है, article 24, prohibition of child labor, labor नहीं करा सकते, बच्चे नहीं करा सकते, ठीक है, अस्तमर आटिकल चबी केन्दा, freedom to manage religious affairs, article 27, freedom from taxation and promotion of religion, article 28, freedom from attending religious instructions, article 29, that is next, educational and cultural rights, protection of interest of minorities, clear, article 30, rights of minorities to establish and administer educational institutions, next is, right to constitutional remedies, article 32, article 32, the heart and soul of Indian constitution, the heart and soul of the Indian constitution, एनु क्या जान्दा हैगा, ठीक है, basically, article 32, जो कि basically, अगर किसे भी बंदेदा शोषन होन दाता, उनु पावर प्रोइड कारदा है, ठीक है, article 32, that is, एस देवेच, पांच रिट्स भी देतिया गया ने, साड़ेकों 5 रिट्स ने, साड़ेकों 5 रिट्स साड़े को लेते है गया ने, इनना रिट्स नु लेके मैं अल्रडी एक वीडियो बनाई हुई है, साड़े YouTube चनल ते अवेलेबल है गया है, मैं नीचे description देवेच, link भी देदूँगा, detail देवेच इनलों समझाया गया है, clear, next is article 33, empowers the parliament to restrict or abrogate the fundamental rights of the members of the armed forces, parliamentary forces, police forces, intelligence agencies and analog forces, article 24, provides for the restrictions on fundamental rights, while martial law, martial law the case, fundamental rights, the conditions are applicable, article 35, empowers the parliament to make laws on the fundamental rights, that is, this is the question regarding the fundamental rights, next question भी तोड़ा ऐसे दे related हैगा, and इस दा answer तुसी easily बहुत चंगे लेवल दे कर सको होगे, क्यों कि basically fundamental rights नुने लेखे, मैं previous question देवेच, पूरा detail देवेच, तौनों समझाया है, ता मैंनु लगदा है की easily तुसी इस question दा answer कर सकते हो, ठीक है, देख देया question की कहनदा है, which one of the following features of the fundamental rights under the Indian constitution is not correct, होना पर दसने की केडा correct नहीं है, clear, केडा correct नहीं हैगा, ता पहला statement मेरे कोल किया है, they are above ordinary laws, this is correct, yes they are above the ordinary laws, this is the correct statement, next is they are absolute, मैं पहले भी दस्या, these are not absolute, ठीक है, these are not absolute, this is wrong statement, they are justiciable, yes, fundamental rights are justiciable in nature, yes, this is correct, they are six in number, yes, अपा हुने हुने पढ़े है की fundamental rights रडे कुल किनने ने 6 fundamental rights रडे कुल है गेने, ठीक है, 6 fundamental rights रडे कुल एथे सानू provide किते गेने, ता आपा देख सख देया है थे, की एक statement मेरे कुल wrong आया थे, अपा not correct रडेस रसना सीगा, ता only two मेरा answer रहते हो जाओगा, only two मेरा answer रहते हो जाओगा, ता चलने आगे next question दे, next question मेरे कुल की आंदा हैगा, the schedule 5th of Indian constitution deal with the provisions regarding the administration and control of scheduled and tribal areas of Assam, की पारत ये सविदान दा, Indian constitution देख पन्यमा स्क्डूल हैगा, ता असम दे स्क्डूल ता tribal areas नू लेके वक करदा है, नहीं, ता चार स्क्डूल नू लेके वक करदा है, ता ता, it is incorrect, next statement देख देख देख, the article 244a of Indian constitution in Visigas is formation of an autonomous state comprising certain tribal areas in Assam, yes, that is article 244a ये थे provide करदा provision की Assam दे कुछ particular tribal area नू कठा कर देऊ, एक particular state थे form किते ही जाए, ता I can say, the second is the correct answer, option 2 is the correct answer में थे देख सक्डूल है, ता ये थे 5th schedule केंदा हैगा, चार states, केडिया केडिया असम में गाल्या तरिपुरा थे मिजवरम, एना चार states थे देले ये थे provision state थेड़ा हैगा, 5th schedule ते थे define किता गया हैगा, and उस्तो बाद 6th schedule थे 5th schedule थे आरिन थे आरिन थेड़ा हैगा, article 244a थे में नू power provide करदा हैगा, that is for creation of an autonomous state within Assam in certain tribal areas, clear, certain tribal areas, and एडिड़ा basically article 244a या फिड़ी पावर सी गलगरा, that was inserted into the constitution by the 22nd constitutional amendment, that is in 1969, 1969, clear, next, साड़ा 5th question, 4 question अपा cover कर चुके हैं, 5th question थे आब आ चुके हैं, 5th question अपा cover करने ने, I hope तो आनू समझ आ रहा होगा, next question साड़े कोल थोड़ा easy आ जानदा हैगा, पहला आपा थोड़े जा वदिया लेवल थे question कर रहें, ठीक है, एक question था answer भी तुसी कर सकते हो बहुत easily, when did the constituent assembly pass the objective resolution unanimously, हान जी, objective resolution नू कदो पास किता गया सीगा, constituent assembly थे दोहरा, the constituent assembly ने basically objective resolution सीगा, ओ यथे adopt किता सीगा, मतलब present किता सीगा, तेरा दिसंबर 1930 नूовор जवारल नहरुजी दवरा इन्नू present किता गया सीगा, फिले questa डिसंबर 1940 देवेश बैसेंट किता गया सीगा, जवारलाल नेरुगेद्वारा ठीक है, constitution दे कुछ principles नुन लेके जड़े की बाद देवेच इंडिया दा प्रेंबल बन गया, प्रेंबल साड़े constitution दा बन गया, और भाई जनवरी उनिस नो संतालिस नो इस नो adopt कर लिता गया, adopt कर लिता गया, next question, which article of Indian constitution deals with the power of the parliament regarding the constitutional amendments, हाँ जी इनन दे विचो केड़ा article जड़ा हैगा साड़े पार्थे सवीद आन्दा, amendments नो लेके, constitutional amendments नो लेके deal कर दा, एक article बहुत सारे students नो पता हुगा क्योंकि बहुत ही easy question मैं थे put करें, बट पेपर देविच आन्दे काफी सारे chances होंदेने, amendments नो लेके, ता amendments नो लेके रेड़ा थे आड़ा articles power provide कर दा, that is article 368, clear, article 368 of Indian constitution defines, की तुसी constitution देविच amendment कर सक्दे, तुसी constitution देविच amendment कर सक्दे, ठीक है, constitution देविच amendment कर सक्दे, clear, that is article 368, article 368, चलो जी and that is including in the part 20, part 20, next question, under the constitution of India, which one of the following is not a fundamental duty, एनन दे विच्चो केडी fundamental duty नहीं हैगी, ठीक है, केडी fundamental duty नहीं हैगी, तो अनु सारे नु पता साढ़े कूल 11 fundamental duties, साढ़ा constitution ने थे provide कर दा हैगा, and एनन दे विच्चो केडी fundamental duty नहीं हैगी है, ता सब्तो पहला मैं देख लेने, आप सारे रीट कर दें तो नु सारे नु पता हूगा, ठीक है, to vote in public election, no, this is not a fundamental duty, to develop scientific timber, yes, to safeguard public property, yes, it is a fundamental duty, to abide by the constitution and respect the ideals of the constitution, that is the fundamental duty, the option A थे साढ़ा answer हो जन्दा, to vote in a public election, किसे इंसान थी fundamental duty नहीं हैगी की election देवेच वोट पाना, clear, and कडिया कडिया fundamental duty साढ़े को लेगिया ने, that is abide by the Indian constitution and respect its ideal and institutions and national flag and national anthem, ठीक है, राष्ट्री तवाज हो गया, राष्ट्री चंडा हो गया, राष्ट्री एंथम हो गया, इस दा सम्मान करना, ठीक है, constitution दा सम्मान करना, cherish and follow the noble ideals, that inspired the national struggle for freedom, पारत दीर दिगर परसन रहे नहीं, that is Pagad Singh, Mahatma Gandhi, ठीक है, शुवास चंडर बोस इना दा सम्मान करना, इना दा सम्मान करना, uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India, पारत दी sovereignty, unity and integrity नुँ बचाके रखना, defend the country and render national service when called upon, अगर पारत देश जिवेज यूकरन दी condition हे गिया, यूकरन देट citizen ने अपने देश नु बचान देवेच लग चुके ने, ओवे ही पारतिया नागरिका नु ऐ फंडमेल्टा दूडी प्रोवाइड किती जांदी, कि अगर किसे देश नी लड़ा ही हुंदी है इंडिया देनाल, तब पारति नागरिक भी अपने देश नी अगे आणगे, next is to promote harmony and the spirit of common brotherhood against all the peoples of the India, ठीक है, तरम नु, जातपाद नु, हर चीज नु छट दे होई, पेरपाब ना कर दे होई, हर लोकार देना, हर citizen देनाल, पाइचारामन आके अगे बदना, पाइचारामन आके अगे बदना, value and preserve the rich heritage of countries, composite culture, पारत देश ने रिड़ा, heritage हैगा, culture हैगा, नु बचा के रखना, protect and improve the natural environment including the forest, lakes, rivers, wildlife, ठीक है, strive towards the excellence in all spheres of individuals and collective activities so that the nation constantly rises to higher levels of the endeavor and achievement, provide opportunity for education to his child or ward between the ages of the 6 and 14 years, ये fundamental, पहला सदे को 10 fundamental duties सी गिया, article 51 A देच, ठीक है, article 51 A देच, सदे को 10 fundamental duties सी गिया, but, जो सदे को 2002 देच, amendment किती गई, 86th amendment act है, 2002 देच, उजदे नाल एथे एक और fundamental duty हुई, एड किती सीगी, कि 6 तो 14 साल तक देडे बच्चे है, येनू, compulsory education येथे provide किती जावे, education provide किती जावे, clear? Next question, the 8th question of the day, that is the preamble enshrines the ideals of the liberty, equality and fraternity, ideals inspired by, basically, side of the preamble हैगा, देखो, preamble is the introduction of the constitution of India, preamble की ये introduction है, ता इसदे विच 10 word हैथे अंदेने, that is the liberty, equality and fraternity, ठीक है, liberty, equality, fraternity, fraternity, fraternity जा मतलब हुदा पाहिचारा, ता एक केडे देश तो अपा एथे, inspire हो के, adopt किता, केडे, basically revolution तो अप्ट होए, and this is French revolution, French revolution तो अपा प्रेरित होके येनू एथे आड किता सी का सढे constitution देवेच, French revolution तो अप्ट होके, प्रेरित होके. Next, the 9th question, the according to the Dr. B. R. Ambedkar, which of the following articles of the Indian constitution was to remain a dead letter? पिया अम्बेतकर दे, अकॉर्डिंगली बावा साहब अम्बेतकर, the father of the Indian constitution एना दे, accordingly केड़ा आर्टिकल एदा रसीगा Indian constitution देवेच जड़ा की एक dead letter मनने जाना है, dead letter मनने जाना है, देखो, जोदो किसे state दी, constitutional machinery breakdown हो जान दिया, ठीक है, या फिर अगर कोई state, अगर किसे state देवेच दी कानुन व्यवस्ता है गिया, Indian constitution दे, accordingly नहीं चल दिया, ठीक है, constitution दिया, norms ने, articles ने इना दा violation होंदा, कोई state अगर एदा करदा आ रहे है, निरंतर एदा करदा आ रहे है, तो वो state देवेच लगा है रहनदा, president rule, that is state emergency, जो आपा कहने है, that is article 356, article 356, clear, article 356, that is यहनु के रहनदा dead letter, क्योंकि इस दे चल दे हुए, सरकार जड़ी है, center government जड़ी है, president rule लगा रहन दिया, तो state देवे जड़ी constitutional machinery है, legislative assembly है, or dissolve हो जान दिया, or dissolve हो जान दिया, मतलब, सरकार, center government, सब कुछ अपने अंदर लेलन दिया, that is article 356, that is the state emergency और article 356 यहनु बोला जाता, president rule, next question, that is question number 10, which of the following committee suggested to incorporate the fundamental duties in the constitution, थोशन, बेखो Homnay roughly 10 दिया haft 151 यह, 11 fundamental duties thread all the standard measures, but KD committee the recommendation दें Bettye देंधे जिए cultural אני ऐफ parked then store KD Committee the recommendation दें ऑद्धिज fundamental duties đेंधाई the recommendation to India which, fundamental duties आड ऑ़ो जींनु आब एसिए qué in that is Swann Singh committee, that is Swan Singh committee, eso 수가 sing committee, duckmasseane committee the recommendation that India देंच आज़ींrimental duties, fundamental duties, next., ठीक है, तर 9th schedule to the Indian constitution was added by, हाँ जी, 9th schedule जड़ा Indian constitution देवेच हैगा, एनू केडी amendment देना लाँ आड किता गया सीगा, देखो, 26 January 1905, 26 January 1905 नू सड़ा constitution implementation चांदा है, हाला कि 26 November 1909 देवेच ए बढगया सीगा, ठीक है, and implementation देवेच आंदा हैगा 26 January 1905 नू, उन 26 January 1905 जड़ो constitution implementation देवेच आंदा है था, 1900 कवंजा देवेच ही, by the JL Nehru, by the JL Nehru, एस देवेच पहली amendment भी किती जांदी है, एस देवेच पहला amendment भी किता जांदा है, and the पहला amendment जड़ा सीगा, ओही एस देवेच लेके आंदा है 9th schedule, 9th schedule, इस तो पहला सादे कोल 8th schedule जीग तो 9th schedule जड़ा सीगा, ओपहली amendment दे नाली add हो गया, ओपहली amendment दे आली add किता कर दिता गया, clear, पहली amendment, 1st amendment, 1951 देवेच होई, clear, ओन एथे basically, की क्या गया, 1st amendment देवेच, पहली amendment लेके आई की center government, the state government दे कुछ law जड़े होनगे, एक list लेके आई, ठीक है, schedule देवेच एक list जड़े की court देवेचे, challenge नहीं किते जा सकते, गुछ कानून आई किते सकते, 13 कानून आई किते गए, कुछ होर भी changes देवे, article 31A, article 31B, काई सारे चेंजी से फ्स्क्रडूल लाए या सिगा, फ्स्क्रडूल लाए या सिगा, शरी, फ्स्क्रडूल करे या, फ्स्क्रडूल लाए या सिगा, नाइथ स्क्रडूल लाए या सिगा, चलो जी, अगे चल देया, question number 12, that is the emergency provisions in the Indian constitution have been adopted from which of the following constitution? that is the Weimar constitution of Germany, that is emergency provisions and we have a three main article regarding the emergencies, that is article 352, article 356 and article 360, that is for national emergency, that is for national emergency, that is for state emergency or I can say president rule and that is for financial emergency, clear, national emergency, state emergency and financial emergency, clear ho gaya hae ga, part 18 jada hae ga Indian constitution da emergency provisions rule like a deal karda ha, emergency provisions rule like a deal karda ha, we have three articles, you can do it, next question, the question number 13, if we are talking about this question, the constitution of India is republican because it, haan ji, paranda reda constitution hae ga, ennu republican kya dhanda hai, kyo kya dhanda hai ga, char options ne sa de kul, because it provides for an elected parliament, second option is it provides for adult franchisee, third is that contains a bill of rights and the next one is has no hereditary elements and I can say the constitution, constitution of India is repubbling because it has no hereditary element, as de wich koi hereditary element nahi hae ga, okay, log jada ne, log tantra aethe chalda hai ga, democracy chal diye ga, log aapnii sarkar chun deane, log jada aethe neta chun deane, koi monaak system nahi hae ga, koi dictatorship nahi chal rhea ga, chun deane, log aapnii hath hi, jada basically power jada ne, or chun deane, kyao kya nahi haathe ji power hai, we the people of India, clear, clear, aappa log hi sarkar no chun deane, aese lai, aethe jada india hai ga, aek republican state hai ga, thik hai, india rhea wich elected head of state hon da hai, monaark di jagate, monaark di jagate, elected head of state appoint keita hai, jinnu aappa log hi chun deane, just like panjab dhi wadha, panjab dhi wadha, panjab dhi wadha hune aappa gal kar liye hai, thik hai, pahla aethe dho parties raaj kar diane aariya si, ya ta akalidal si ga, shiromani akalidal, yaa phir congress party si ki, but this war loka ne badlaav badal ke aam aadmii party no mohka deeta, that is people, loka ne, taa loka tantra dhe wich loka di sarkar hon diya, loka chun deane, kya wen dekhya ki, prakaat singh badal, sukhmeer badal, captain amrinder singh, navjot singh, dhu ee raja ban ke kumde si, yaa nao lagda si, saa nao koji hara nahi sakda, thik hai, but janta jado aandhiye na, jado janta re gaal aandhiye, taa loka hi yaa nao jitandene, thik hai, loka hi utteya bithandene, loka hi thalle laike jandene, onjo bandha koch ni hunda, ee politicians za ee aal hai, taa aam aadmii party noo loka ne mohka deeta, kyonki sare MLA dekho kinni kini majority dhe naal jitte ne, that is the initiative. The next question is, question number 14, that is the constitution was adopted by constituent assembly on 26th of November 1949 and the come into effect on the 26th of January 1950, why was this date chosen, ee date kyo chuniigi hala ki kyunki 1911 chabhi november nu ee pass ho gaya si ga, adopt kar leta gaya si ga, but implementation de vee chabhi januari 1915 kyo haya, ees da reason ethe puchha gaya ga, the first statement is, the government of India Act 1935 was enacted on the same day, noo, this was not correct, the self-government was formed after quitted act, noo, the Indian national congress proclaimed the poornh savraj in 1930, yes, in 26th of January 1930, Congress party, Congress party ne, Indian national congress ne, pahali wari poornh savraj di maang keate si ki, poornh savraj, sa hanu poornh savraj chahi da, ta ees di maang hoi si ki, ta ees se tariq nu, eena nu lagya si ga ki, 1903 deevech, ees poornh savraj di maang nu log pol jaange, ta uus dinnu zindha rakhan vaaste, yaad rakhan vaaste, te 26 janvari da din chunaya gaya si ga, 1915 deevech, teek hai, din chunaya gaya si ga. That is poornh savraj resolution, poornh savraj. Next question, the question number 15, I hope ta nu session changa lagraya hai ga, session changa lagraya hai ta, like karna nahi pulna hai ga, anaak ta tusi kar sakde hai gyo, and regularly class nu attend kar de rehi ho, class roj hoon vali hai, teek hai, Monday to Friday, Monday to Friday, shami 8 wajay, ta agla question, question number 15, which of the following freedoms is not specifically mentioned in the constitution of India, as a fundamental right, but has been subsequently upheld by the Supreme Court as itch. Inna de vichcho keda fundamental right ya keda freedom eidha di hai ghi, reidi ki fundamental right dhe torta hai, directly define nahi ki tegi, but ek fundamental right eidha ra hai gha, reida ki is freedom nu define kaarta. Ta ap deekh leh neha, the freedom to practice any profession or carry on the trade, the freedom of press, the freedom to assemble peacefully and without the arms, freedom of form, association and unions. deekho, a fundamental rights, a freedom dhe di hai ghi hai define kitte ghi hai, a freedom bhi define kitte ghi hai, freedom bhi define kitte ghi hai, freedom of press dhe di hai ghi hai, directly define hai kitte ghi hai, but that covers under the article 19, which contain the freedom of speech and expression, the press dha kam ki hai ga, kuch bhi bolna, freedom of speech and expression, that is article 19. ta ojde vecche nu kawar kitte ghi hai gha, it is freedom of speech and expression, clear? ta directly define niye, freedom of press, but ethe define kitte ghi hai, chad ho ji, agge chalde ya, question number 16, the fundamental duties by themselves do not enjoy any, haan ji, enna de vichcho, keda sanctions dhe hai gha, fundamental duties dhe torta nahi lag sakda, clear? that is social sanction, moral sanction, political sanction, yaa phir legal sanction, enna de vichcho, keda sanctions dhe hai gha, fundamental duties dhe regarding nahi lag sakda, ta agar me hai te gal kara dhekho, social sanction, moral sanction dhe political sanction dhe applicable ho sakda ne, but legal sanction dhe hai gha hai gha, and forcible nahi hai, legal sanction, clear? legal sanction, because citizens are dha morally obligated by the constitution to perform these duties, dhe kha hai, DPSPs dhe de hunde ne, tractive principles, state policies tarant, e dhe de ne, non-justifiable ne, clear? matlab, agar koi nahi follow kar da, ta tu shi osnu legal, legal action ni lai sakda hoste, that is the fundamental duties, thik hai, fundamental duties. Next question, consider the following statements, the basic structure of the constitution was the outcome of the case 1 and bharati case, clear? Pahela statement hai thai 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 ki, Indian constitution dhe da basic structure hai gha hai, wo case 1 and bharati case da outcome hai gha. Second statement hai thai ken da, case 1 and bharati case determined that the preamble is not a part of the constitution. Dekho, hoon dho statements ne, dho noo eek dujo dhiya reverse taas riyane, because preamble is the basic structure of the constitution. And pahela statement ki ken da hai, basic structure of the constitution was the outcome of the case 1 and bharati case. Ki, case 1 and bharati case dha hoya, oz di, judgment jadi hai, onne dasya ki, onne define kita basic structure of the constitution. On basic structure of the constitution ki a preamble, clear? Preamble. And second statement de wich ki ken da, case 1 bharati case determined that the preamble is not a part of the constitution. Thir ki preamble jada hai gha, constitution da hissa nahi hai. Ta basically agar mein gaal kara hai, ta 1922 tarattar de wich case 1 bharati versus state of Kerala jada hai thai case siga, is de wich athai dasya gha ki basic structure of the constitution was the outcome. Ta pahela statement jada merah hai gha, o ho janda hai, correct. Second statement meri ho janda hai, incorrect. The supreme court, the supreme court in the Beru-Bari Union case in 1960 held that the preamble is not a part of the constitution. But after the judgment of the Keshwan-Bharati case, it was accepted that the preamble is a part of the constitution. Preamble jada hai gha hai, es da hissa hai gha. Ta ithe preamble jada hai gha, hissa nahi hai gha constitution da statement meri karat hai. Preamble is a part of the constitution. It is a basic structure of the constitution. As a part of the constitution, preamble can be amended under the article 368 of the constitution. But the basic structure of the preamble cannot be amended. Clear? Preamble change ho sakda, but constitution da basic structure change ni ho sakda. Preamble da basic structure change ni ho sakda. That is da, Keshwan-Bharati versus state of Kerala case. Is nu like a very paper de vich question aya hai gha, tiyan rakhiyo. Ki e dha case hai gha, case cheese de regarding hai. Ta preamble de regarding hai. Basic structure of the constitution de regarding hai gha. Next question, article, question number 18. That is consider the following statements and mark the correct one. Inna de vich hapa inna statements nu dekhna hai gha. Preamble is justifiable. Pahla statement hai. Second hai gha, it is indicated by preamble that what is source of authority of the constitution. Next is, the Indian secularism is the same as that of the other secular countries of the West. Clear? The next is, preamble is a source of power of the laggish nature. The chaar statement mein re kou lethe hai hai ne ki preamble justifiable hai. Second statement, it is indicated by the preamble that what is the source of authority of the constitution. Preamble lethe dha hai ki source of authority kon hai? Constitution da. And ethe agar mein gal kara, Indian secularism is same as that of the other secular country. Ki paaradar e da secularism hai ga, wo dousere west countries then all similar hai ga? Nahi. Preamble is a source of power of the legislature. No, Preamble is not a source of power. Clear? And we can say, it is indicated by the preamble that what is the source of authority of the constitution. This is the correct statement we can say. That is, preamble of our constitution is a part of the constitution but is not enforceable by courts. Tek hai? Preamble ek introduction hegi hai. Seraph introduction that is non-justifiable. Next question, that is question number 19. Which of the following articles related to the fundamental rights cannot be suspended during the enforcement of the emergency under article 359. Emergency jodho article 359 dhe taht laggi hundi hai ta inna de bicho kede articles tede ne? Oon suspend nahi hundi. Oon nahi hundi. Clear? It is a article 1415, 1921, 2021, 2425. And agar mein gal karaan is question di. Tad dekho, it is article V te ekki hai gaya hai. It is suspend nahi hundi. It is suspend nahi hundi. Basically, it is article ki define kar di hai. Right to life and personal liberty. Yeh dho chiza haan. Yeh dho chiza haan. Yeh thai kise bandeh diyaan. Yeh thai remove nahi hosak diyaan. Yeh 44th amendment jodho hoi si ki. Yeh ne define kitta si ga. Thik hai? Yeh kise bhe bandeh diyaan diyaan. Right to life te personal liberty wala jada provision hai ga. Oon kise bhi case dhe vechi thai. Abolish nahi hosakda. Abolish nahi hosakda. Next question saade ko landa hai ga hai. That is the provisions of workers participation in the management of industry is provided under. Inna de vich ho kedeh article de tehat ek provision provide kitta hai ga hai ki company de de workers ne. Thik hai? Ek industry de vechi de de workers ne ovye management da hissa hoonge. Management de vechi participate karange. Ta kedeh article hai ga? Article 43A, Article 39B, Article 42 or Article 43B of the constitution. Ta I can say Article 43A de da hai ga. Yeh thai power provide kar da hai ga. Article 43 ki ken da hai ga? The state shall take steps by suitable legislation or in any other way to secure the participation of workers in the management. of the undertakings, establishment or other organizations engaged in an industry. This is the part of the DPSP. Ductive principles of the state policy da hai hissa hai ga. Ductive principles of the state policies are the instructions given by the centre government to the state government. Clear? Ta state SDs da tehaan dakh hai ki. Article 43 de te hai ki dhe de workers ne ovye organization de vechi management da hissa hoonge. Next is 25 question. Aapne kul hai ge ne. 21st question apna a chukke hai ha. 5 question apne vach dhe ne. Chalo agge chalde hai ha. I hope ta nu enjoy hai. Ta si kaare hoge. Maza aareha hoge. Quesions nu dekke. Next question is. Which of the following bills cannot be introduced first in the Rajya Sabha? Inna de vich ho keda bill dhe da hai ga? Pahla Rajya Sabha de vich introduced nahi ho sakda. Dekho. Sa nu sara nu pata hai ga ki bills ki nne ta rao de hunde re. Inna de vich ho keda da bill hoonda hai dhe da ki. Jinnu Rajya Sabha da approval hi required nahi hoonda. Dhe da ki Rajya Sabha de vich janda hai ga. But siraf recommendations delhi. That is money bill. Clear. Money bill jada hoonda hai ga. Money bill jada hoonda hai ga. Money bill jnnu approval chai da hoonda hai. Lok sabha da. E Rajya Sabha de vich siraf recommendations delhi janda hai ga. E sili ee bill nnu pahla Rajya Sabha de vich present nahi kitta janda. Clear. Present nahi kitta da. Inna Rajya Sabha da approval nahi chai da. And money bill defined under the article 110. Article 110 janda defined kitta janda. Money bill. Clear. Money bill. Next question. Who act as the president when neither the president nor the vice president is available. Agar desh de vich. President bhi nahi hai ta vice president bhi nahi hai. Dekho agar president nahi hoonda na. Agar president kise case te karan nahi hai. Chutti te hai, bimar hai, mar gaya, kuch bhi ho gaya. Tau ozda da da kam hai ga ho vice president kar da. O vice president kar da. But unfortunately, koi adada da coincidence ho jai ki vice president bhi nahi hai ga. Vice president bhi nahi hai. Tau president da da kam hai ga, o karega CDI. Chief Justice of India. Chief Justice of India. Clear. Chief Justice of India. Chali hai ke. Next question. The salary of the governor. Dhe da ek governor hoonda hai. Es di dhe salary hai gaya hoon dinda. Thik hai. Governor nu salary koon dinda hai. Dekho governor is appointed by the union government. President dhe da aega. Governor nu appoint karda hai. But he nu salary koon dinda. Thik hai. Agar mai salary di gala kara hai. Yannu salary koon dinda hai ga. Thik hai. Agar apais di salary di gala kari hai. Yannu salary koon dinda. Consolidated fund of India. Contingency fund of India. Yaa consolidated fund of state. Yaa none of these. bankers. Thak dhe dai kool doteraz da waay fund under hai. Basigli consolidated fund tai contingency fund. Tha nga poun ٌ विल्यायदि टीन्नी इंकम होंदया है गौर्रमेन दो जनी ही इंकम हनदे चाहिए किसे भी शोर्स हो आ रिये चाहिसे थो आ रिये है गजने तो आ रही है ओ लिद्या पैसा consolidated fund दे खाहते है है हमे चाहिंख मेंदे हम तर स अ veins लिदिया हो आ सानने कांछे निटीन द Based fund of a state, consolidated fund of a state, that is our correct answer, clear. Next question, the question number 24, the second last question of the day, the special status of Delhi was granted to it by, हाँ जी एना दिविच्चो KD constitutional amendment जडी सेगी जडी जडी दिली नू special status provide कर दिया, दिली एक capital region सीगा बाच NCR national capital region बनेया, एक केडी amendment जडी जडी एक दिली नू special status जडी जडी परवाइड कर दिया 61st, 62nd, 59nd या 69th, एक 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 and this is 69th amendment of 1992, 209th amendment A.A. B. जडी आटिकल ने इना दिडिदा जडी दिली नू special status जडी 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 दिज लेगा, बट उस तो बाद एक news हो रहन दी है, the next question, ठीक है, very important, that is the National Capital Territory of Delhi Amendment Act of 2021, clear, एक current दा question एथे में तो दी ली रहकिया है, which one of the following statements are correct with respect to the government of National Capital Territory of Delhi Amendment Act of 2021, हुने इस act दे विच दो statements एथे रित्यागी हैं, तोसी दस नी किडी करेक्ट है, किडी इनकरेक्ट है, ताद दा that term government in any law made by the Delhi Assembly will mean the left-hand governor of the National Capital Territory of Delhi, कैन दा मतलब किया है कि अगर दिल्ली दी वी आंसवादे विच कोई भी कानून बना आ जानदा है, उस कानून दा मतलब हैगा Delhi the left-hand governor, मतलब left-hand governor तो बिना तो सिर कोई कानून बना नहीं सकते, ठीक है, any law, ठीक है, ता पलिस statement बिल्कुल करे ठीक है, second, the left-hand governor can pass orders and transfer officials without consulting the elected representatives of the Delhi government, दिल्ली सरकार्दे रिटे चुने होई MLA नहीं पुछे बिना यानि की विदानसबादे विच कोई भी चर्चा किते बिना, रिटा left-hand governor हैगा, किसे भी officer दा ट्रांसवर कार सकते, किसे नू किते भी पेच सकते, कोई भी अपनी marginal decision लाय स रिटा है, yes, this is now applicable in Dalai, yes, this is now applicable in Dalai, both the statements are correct, both the statements are correct, clear, both the statements are correct, था यदे नवे रूल्स अमेंड किते गेने LG नू लेके, Indian government ने, Central government ने रिटा कानून पास किता हैगा, दिल्ली सरकार दे विच होँ दिल्ली सरकार कोई बिचीजन नहीं लाय सकती हैगी, दिली दे विच हर चीज इस दा मतलब हैगा, that is, left-hand governor of Dalai, left-hand governor of Dalai, एचीज तो आनू पता होनी चाहिए, एचीज तो आनू clear होनी चाहिए, तो दोस्तों, एचीज दे पच्छी कोशन, पच्छी कोशन आपा cover किते ने, I hope तो आनू मजा आया होगा, तुसी पच्छी कोशन अटप्ट किते होंगे, I promise कि अगली क्लास दे विच, अगले 25 कोशन जोदो मैं next week लेके आऊंगा, उनादा लेवल, मतलब 25 कोशन आफ पॉलटी जोदो मैं लेके आऊंगा, ठीक है, उनादा रेडा लेवल होगा, ओ एना कोशन तो भी अप होगा, यानि कि तो भी better अपा करां दी कोशिश करांगे, इप्रूब्मेंट सदा मेन परपस रहेगा, और नेक्स क्लास देडी हैगी हो तो अड़ी कल होगी आठ वजे, कल वाली क्लास होगी, एकानमी दी, ठीक है, कल एकानमी दे 25 कोशन नो कवर किता जाएगा, ता आठ वजे कल भी तया रही हो, आज भी तो उसी सेशन देखिया, अगर चंगा लगया आज दा सेशन ता लाइक करना नहीं पुल्ला है, एक एक एंड देविच एक बहुत इवधिया चीज तोड़े ली मैं एथे शेर करूँगा, इफ यू कैन ड्रीम इट, यू कैन दू इट, ठीक है, अगर तोसी कोई सपना देखिया आएगा, अगर तो अगर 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 आपन निरंतर मेहनत कर दे रहांगे, ता एक दिन सफलता सड़े पैरा देविच जरूर होगी, आरदे नाल, आरदे सेशन नो मैं खतम करूँगा, एट तोड़े अगर बेंती करूँगा, कि सेशन नो रेगुलरली अटेम्ट करना है तो अनू ये बहुत चंगे तरीके ते तोड़े एक्जाम ली, हल्प जरूर करेगा, हाले तक तुसी साथे यूट्यूब चैनल नो सब्सक्राइब करना नहीं पूलना है, और इस देड़ा पीडिफ हैगा, ओ मिलेगा टेलिग्रम चैनल ते, टेलिग्रम देड़ा लिंक हैगा और दिस्रिप्शन दे विच दिखता गया, इनड़ी साथी सीरीज है एगी है, इस दे प्रोवाइड किते रणगे 25 कोशिंस प्रोवाइड किते जाय करनगे, तो आज दी क्लास एथे खतम हुन दिये, कल एकॉनमी दी क्लास, शामी आठा बजे, थांक यू सव मच, टेक केर.